एक कहानी एक सोफी नाम की अड़त के बारे में है जो आपर इस दोनों नियूली इस गर में आकर शिफ्ट होते हैं और शिफ्ट होने के बाद ए लोगों यहाँ पर कीश करना लगते हैं एकिन इतने में जेम्स को एक कल आता है यहाँ पर उसे पता चल जाता है कि उसकी फादर का घर काफी ज़्यादा बड़ा था क्योंकि वो बहुत अमिर थे लेकिन सोफी इस घर को देखकर खुश नहीं होती है और वो जेम से कहते है कि मैं इतने बड़े घर में नहीं राना चाहती बलकि मुझे ते एक छोट असा घर पसंदे लेकिन जेम उसे किसी भी तरह से माना ल गरपर काफी परिशान होती है क्योंकि उसे इस घर में काम करने के लिए कुछ था नहीं क्योंकि गरमें बहुत मेर्थ है जिसा पर सोफी को बहुत में भूAssा आता है और सबी सर्वेंट को जब से निकाल देती है रात में जब James गर बापस आता है तो गर में कोई सर्वेंट नजर नहीं आता इसलिए उस सोफी से इस बारे में पुस्ता है सोफी बताती है कि उसने सबी मेड को निकाल दिया है क्योंकि उन लोगों ने उसे काम करना नहीं देते एस सुनके जेम्स बताता है कि तुम कोई बाववली नहीं होगी तुम इतना बड़ा घर का सारी काम कर सके एस सुनके सोफी उसे मनाने के लिए उसके साथ इंटिमेट होती है अगले दिन जब जेम्स ऑफिस में था उसे सुफी कल करके पताती है कि उसकी गर की घांस काफी बड़ी हो चुकी है इसलिए जल से आके घांस काटना जब जेम्स ऑफिस से ठकते हुए घर आता है तो सुफी उसे रात में ही घांस काटने बेज देती है और James बहुत गुशा होता है क्योंकि वो ऑफीस ही ठका हुआ गर आया था Sophie भी एट नोटिस करती है लेकिनों कुछ रियाक नहीं करती दिरे दिरे Sophie James को और भी ज्यादा परिशान करना लगती है और James एबात उआपने प्रेंट को बताता है तो उसका फ्रेंड उसे एक साइंटिस्ट का एड्रेस देता है और गहता है कि तुम इसके पास आना आ रहे तुमारी प्रॉब्लम चुटकी में ही सोल्व हो जाएगी इसके बाद जेम सोफी को लेकर उसी साइंटिस्ट के पास आता है यहाँ पर हमको पता चल जाता है कि वो साइंटिस्ट का नम जूलियर होता है और उसने कई सारे ऐसी रोबर्ट बना रखे है जो कि बिल्कुल इंसान जैसे ही है और यह रोबर्ट तो इंसान की तरह बात भी करते है और सारी काम भी इंसान की तरह ही करते है सोफी ये सारी रोबर्ट देखर काफी इंप्रेस हो जाती है और एक रोबर्ट लाने के लिए टिसाइड करती है यहाँ पर साइंटिस्ट इन दोनों को एक रोबर्ट एक्जामपल के लिए देखाता है लेकिन सोफी को एक male robot पसंद आता है जिस robot का नाम हैंडरी होता है फाइनली ये दोनों इसे खरिद कर घर में ले आते है सोफी को ए रोबर्ट पिल्कुल इंसान की तरह लगता है ये सारी काम करता है जिसे की इंसान करता है लेकिन जेम्स उसे बताता है कि ये तो बस रोबर्ट है तुम बस बार-बार सोच रही हो इंसान है इसलिए तुम ए रोबर्ट है इंसान जैसे लग रहा है एक दिन सोफी नाहा के बिना कपड़े बाहर आती है तो यहाँ पर रोबर्ट उसकी बोड़ी के पाड़ को काफी गूर गूर के देखना लगता है सोफी यह देखके थोड़ा डर जाती है और जल्दी से कपड़े पहन लेती है क्योंकि उसे अभी भी लग रहा था कि उए एक इंसान है इसके बाद उसे जेम्स को कॉल करके इस सारी बात बता दिये और जेम्स फिर से उसे समझाता है कि उस तो बस एक रोबर्ट है तुम ज़्यादा टेंशन मतलो जब जेम्स गर आता है तो फिर से सोफी उसके पीछे पढ़ना लगती है हेंड्री एक इंसान है पर जेम्स ये सारी बाते इग्नोर कर देता है अगले दिन जेम्स हेंड्री के साथ टेनिस किलना जाता है यहाँ पर ये दोनों बात भी करते है और जेम्स को हेंड्री काफी पसंद आता है दिरे दिरे टाइम भी पी चाता है और सुफी भी हेंद्री के साथ comfortable फिल करना लगती है और वो हर समय सबसे हेंद्री के भाथ करती है और हेंद्री से ज्यादा से ज्यादा पूरा नंगे होके लेटा उवा था और गारेन के सामने हेंडरी पूरा नंगे होके लेटा हुआ था और हेंडरी को नंगा देखके सूफी उसकी पास आती है यहाँ पर हेंडरी बताता है कि मैं एक सपना देख रहा था लेकिन सूफी को अजीव लगता है कि एक रूबर्ट किसे सपना देख सकता है अगले दिन उस साइंटिस्ट उनकी गहर आ जाता है सूफी उसे बताती है कि आपके रोबर्ट तो बिल्कुल इंचान जैसा ही हारकत करता है साइंटिस्ट उसे बताता है कि एक छोट असा इरा था जो हर कम्टर रोबर्ट में आना नार्मल है अब एसा नहीं होगा उसी राज जैम्स लाइट आफ करके सूफी का इंतजार कर रहा था लेकिन सूफी उसे बताती है कि आज मेरा एसा करने का मोड नहीं है और जैम्स आपना सारा मोड खराब कर देता है एक दिन सूफी हिंडरी से मसाज कर रही होती है अचानक से एक दोनों फिंगरिंग करना सुरू कर देते है और फाइनली एक दोनों इंटिमेट हो जाते है यह देखके सूफी काफी सौख होती है और उसका आख खुल जाता है यानि कि ए एक हाप था पर तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है और शुफी बाहर आकर देखती है तो यहां पर हैंरी होता है जो कि उसे देखकर बापसार न लगता है शुफी उसे पूशते है कि क्या तुमने मुझे बिना कपरे के दिखा है जिसपर हैंरी पताता है कि आप ही बताओ हाँ बोलो याना जो आप चाहते है में उहीं बोलूँगा क्योंकि वो तो एक रोबर्ट था और इंसान जो बोलेगा उभी उभी बोलेगा और सो भी समझ जाती है कि इसे उसने का कोई फाइदा नहीं है और वो रोबर्ट को जाना देती है इधर जेम्स एंट्री की बज़ा से काफी परिशान है क्योंकि ए कर मत करी बस थोड़ा सर ताइम उसे दीजे देखना खुदी ओर ठीक हो जाएगा उसके बाद जेम्स कर आकर एंट्री को वार्निंग देते हुए कहता है कि मेरे वाइप से दूर रहो और सारे काम उससे दूर होकर करना और ये बाद सोफी भी सुन लेती है और काफी गुस् हेंड्री उसे माफ ही मागता है और उके था कि अब में ऐसा कभी भी नहीं करूंगा जेम्स भी उसे माफ कर देता है पर दो दिनों से जेम्स का इंटीमेट होने का बहुत सुक था इसलिए वो हेंड्री को जगा कि उसके साथ बहुत गलत कर देता है और इसकी बज़ा से हें सिधा क्राद होकर उसे भुष्से दूर कर देती हैं और क्या तेती है तो सपी उसे सब कुछ बता देती है लेकिन जेम्स उसकी बात इग्नोर कर देता है इसलिए सुफी बार बार उसे बोलती है इसके बात जेम्स सीधा हेंडरी के रूम में जाता है और हेंडरी को एक मुक्का मारता है लेकिन इसे थो जेम्स को ही लग जाता है जिस पर जेम्स बहुत गुस्षा होकर उसके चार्जर को तोर देता है अगले दिन हेंरी स्चुफी के साथ माप मागती हुए बता था कि मैंने कुस गलत नहीं किया है अब साइन्टिस्ट हें चैनरी को देते हैं तोम हेंसे को साथ क्यों इंटिमेट हो गया यहां पर जैन्स बहुत धुल्ड होता है और बता था है कि मैं बिलकुल अगेला हो गया था तो मुझे भाव भी नहीं देती थी इसलिए मैंने एसा क्या लेकिन ये दोनों एकरका से मावी मागते हैं जब ये दोनों घर जा रहाए हो देहें एक हे उस साइंटिस्ट के घर में फूलिस आई हुए हैं इन दोनों को पता चल जाता है कि उस तो कोई में इंसान थे मतलब हेंडरी भी एक इंसान था और मोबी के लास्ट सीन में हेंडरी वो साइंटिस्ट को मार देता है और सोफी और जिम से माफी मागते हुए खुद को भी सूट कर देता है